गुद मारिंग क्लास, क्लास वन, इट्स टाइम टू जी के स्टोडी, सो आपनेट, नाव कम टू तू दा चैप्टर नमबर 22, दा नेम आप दा चैप्टर इस टाइम, इस्टुनेंट्स, हेर इस किवना क्लॉक, यह आपको एक क्लॉक दी हुई है, क्लॉक में आपके 1 से लेक मतलब पूरा एक घंटा, आपका कंप्लीट करता है, इस्टुनेंट्स टूर्ट हैंड है, इसमें यह आपका आर्स हैंड है, कौन सा हैंड है, यह आपका आर्स हैंड है, जो आपके घंटे को दिनोट करता है, हार्स हैंड है, और यह जो आपका ब्लू वाला जो लॉग तो इट मेंस जब वन से टूपे आएगा फाइफ मेंट तू से थृ पे आएगा यह 55 टिस्टेंस के मिनिट पर आपका चलता है एंड इस्टुडैंट्स यह जो आर होता है यह जो ओना यह जपी ब्लू वाला हैंड पूरा यह राउंड अपना कंप्लीट कर पाएगा तब Here, our clock tells us time, घड़ी हमें time बताती है, and time is very precious for us, और time हमारे लिए बहुत कीमती है, if we lost the time, यदि हमने समय खो दिया, we lost everything, तो समझो हमने सब कुछ खो दिया. Students, here, give and blow is the daily routine of Romy, Romy एक लड़का है, यहां उसका daily routine timetable दिया हुआ है, now fill in the blanks with their time shown, here. A student in first, he gets up at, वह उठता है, बटा सुबा के लिए हम a.m लगाएंगे, 6.30 a.m. And he takes his breakfast at, वह अपना नाशता कप करता है, 7.00 a.m., morning के लिए हम a.m का यूज करते है, he goes to school at 7.30 a.m., 7.30 a.m. पर वह स्कूल जाता है, He comes back from school, वह स्कूल से कब वापिस आता है, at 2.30 a.m. 12 बज़े के बाद दिन में हम p.m. denote करते है, p.m. से denote करते हैं समय को. And he plays at 5.30 a.m. शाम को खेल रहा है तो 5.30 a.m. And he does his homework at 6.00 p.m. वो अपना homework करता है, 6.00 p.m. साम को 6.00 बज़े He takes his dealer, वो रात को कब खाना खाता है, 8.00 बज़े, 8.00 p.m. Student here, the face of the clock is called dial. The most of the clocks have two hands and the shorter hand is called the hours hand and the long hand is called the minute hand. Now students,